hello friends, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं floppy disk के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर Floppy disk होती क्या है, कैसे Floppy disk काम करती है, इसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं और Floppy disk को कहां-कहां पर यूज़ किया जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इन सभी सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो Floppy disk है ये एक मैग्नेटिक और प्लास्टिक कोटेड डिस्क होती है। ये हमारा कहीं ना कहीं डेटा को स्टोर करने के काम आती है, इसलिए हम इसे स्टोरेज डिवाइस कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो हमारी Floppy disk होती है ये हार्डवेयर की कैटेगरी में आती है, जो कि हार्डवेयर डिवाइस है। यहाँ पर ये जो Floppy disk है ये काफ़ी ज़्यादा पोर्टेबल है, यानी कि इसको आप आसानी से कहीं भी ले जा सकते हैं और वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप इसको अपने कंप्यूटर के साथ जब आपका मन करे अटैच कर सकते हैं, जब आप इसको अपने कंप्यूटर से रिमूव कर सकते हैं। अब यहाँ पर इस डिस्क को यूज़ करने के लिए आपको एक फ्लॉपी ड्राइवर की ज़रूरत पड़ती है और वो ड्राइवर आपके पास होना ही चाहिए, अदरवाइज़ आप इसको अपने कंप्यूटर के साथ यूज़ नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके बारे में कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं जो आपको मैं बताना चाहूँगा। जो सबसे पहली जो बात है इसके बारे में नेगेटिव वो ये है कि जो आपके डेटा को एक्सेस करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगाती है और यहाँ पर जो इसकी स्टोरेज कैपेसिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है। तो फ्रेंड्स आज के इस टाइम की हम बात करें तो जो Floppy disk है उसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है और जो Floppy disk की जगह है वो ले लिए हमारी जो यूएसबी स्टोरेज डिवाइसेस हैं, जो हमारी पेन ड्राइव्स हैं, एसडी कार्ड्स हैं, उन्होंने इसका कहीं ना कहीं एक जगह से आ, कहीं ना कहीं एक प्लेस इनका ले लिया है। तो यहाँ पर अब बात करूँ आज के मॉडर्न टाइम के जो हमारे स्टोरेज डिवाइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं जो पुराने पुराने टाइम की ये Floppy disk है उससे। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि आखिर इस Floppy disk को कहाँ कहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स जो सबसे पहला काम है इसके ज़रिए ये किया जाता है कि इसके ज़रिए हम डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो दूसरा काम है, आप एक बैकअप ले सकते हैं इस Floppy disk के अंदर अपने डेटा का। यहाँ पर जो तीसरा यूज़ किया जाता है वो ये है कि आपको कोई सॉफ्टवेयर या फिर कोई हार्डवेयर या ड्राइवर्स कोई सॉरी ड्राइवर या सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना है तो वहाँ पर आप इसके अंदर ये काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसका जो लास्ट यूज़ है कि आप डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक से दूसरे डिवाइस में, यानी कि आपने एक कंप्यूटर से डेटा को स्टोर किया Floppy disk के अंदर और दूसरे कंप्यूटर के अंदर उसको वहाँ पर उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो थे कि आप उसको कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब बात करते हैं कि आखिर इसके फ़ायदे क्या हैं कि अगर आप Floppy disk करते हैं तो उसका क्या-क्या फ़ायदा आपको मिलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा तो यही है कि आप इसको कहीं भी ले जा सकते हैं, आसानी से कहीं पर भी ले जाकर इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये पोर्टेबल है और साइज भी इसका काफ़ी कम होता है। यहाँ पर जो दूसरा इसका फ़ायदा होता है वो है ये काफ़ी ज़्यादा कंपेटेबल है, यानी कि आप इसको ज़्यादातर मोस्टली डिवाइसेस यानी कंप्यूटर्स के साथ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे में कुछ हमारे स्टोरेज डिवाइसेस ऐसे होते हैं जो कि कुछ स्पेसिफिक कंप्यूटर्स को ही सपोर्ट करते हैं, तो ऐसा इसमें बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर मैं बात करूँ इसकी कीमत की, तो इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा कम होती है, जिसकी वजह से इसको आप आसानी से खरीद सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि आखिर ये Floppy disk काम कैसे करती है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, floppy disk को यूज़ करने के लिए आपको पहले भी मैंने बताया कि एक ड्राइवर की ज़रूरत होती है और वो होता है हमारा फ्लॉपी डिस्केट ड्राइवर। इसको आप यूज़ करते हैं यहाँ पर अगर, तो आपको इसके अंदर फ्लॉपी डिस्क को इंसर्ट करना होता है और इंसर्ट करने के बाद जो काम होता है मेन वो होता है हमारा रीड एंड राइट हेड का। जी हाँ friends, read head and write head हमारा जो होता है ये इसको जो डेटा इसके अंदर होता है उसको बाइनरी वैल्यूज़ में कन्वर्ट करता है जीरो और वन की वैल्यूज़ में, जिससे कि जिस कंप्यूटर के अंदर इस डेटा को कनेक्टेड किया गया है इस ड्राइवर को, उसे कंप्यूटर समझ सके जो भी डेटा इसके अंदर इंसर्टेड है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से ये काम करती है। तो फ्रेंड्स आई होप कि आज की वीडियो में आपको ये समझ में आ गया होगा फ्लॉपी डिस्क क्या है, कैसे इसको इस्तेमाल किया जाता है, क्या है इसके फ़ायदे और कहाँ कहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है। तो फ्रेंड्स चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोज़ हैं आप उनको मिस ना करें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।